तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे filter formula. Filter formula with two condition, दो कंडीशंस पे हम फिल्टर का कैसे इस्तेमाल करेंगे। जैसे हमें मान लीजिए यहाँ पे पूजा की वैल्यू चाहिए, तो यहाँ मैं ऊपर में हेडिंग में पूजा कर देते हैं और यहाँ पे हम फिल्टर की फॉर्मूला लगाते हैं और फिल्टर फॉर्मूले में हम यहाँ पूरे data को करते हैं सिलेक्ट। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ बात होती है इंक्लूड की। तो इंक्लूड में हम यहाँ मान लीजिए कि अपना इसको data को सेलेक्ट किए और बोले कि इक्वल टू पूजा और एंटर प्रेस करते हैं, आप देखेंगे पूजा का पूरा data आ जाएगा। लेकिन अभी यहाँ पे क्या है, पूजा और या Excel और बी आई है। मैं चाहता हूँ मुझे बी आई का data चाहिए, मतलब दो कंडीशंस हमें ऐड करने हैं। तो इसके लिए कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पे एंड का मेथड लगाना है। तो यहाँ आपको करना है मल्टीप्लाई, लेकिन उससे पहले आपको इस इंक्लूड वाले सेक्शन को लेना है ब्रैकेट में मल्टीप्लाई, और फिर यहाँ पे वापस हम Excel वाले कॉलम को सेलेक्ट किए और इक्वल टू हमने दिया बी आई, बी आई, और इसको क्लोज करके एंटर प्रेस कर दिए तो यहाँ रिजल्ट वैल्यू आया। ओके, इन दोनों को आपको सेपरेट करना हो ब्रैकेट्स। यहाँ ब्रैकेट का अहम इम्पोर्टेंस होता है, तो इसके लिए आपको इसका ध्यान रखना होगा। और फिर एंटर प्रेस कीजिए, अब देखिए आ गया। तो ब्रैकेट्स में आपको रखना पड़ेगा, दोनों ब्रैकेट्स में, तो दो अलग अलग ब्रैकेट्स में। इसी तरह से तीसरा चाहिए तो देन मल्टीप्लाई, चौथा चाहिए तो एन मल्टीप्लाई। अब इसमें अगर ये जो मल्टीप्लाई दिया एन कंसेप्ट हुआ, मतलब कि इसमें पूजा और इसमें बी आई होना ही चाहिए। अगर इसी में मैंने प्लस कर दिया तो दोनों में से कोई एक होगा तो शो कर देगा। देखिए यहाँ पे पूजा था, Excel था फिर भी शो कर दिया, यहाँ पे बी आई लेकिन रवि था फिर भी शो कर दिया। तो जो प्लस का सिंबल यहाँ देते हैं, प्लस का सिंबल होता है और मेथड के लिए, और अगर आपने मल्टीप्लाई का सिंबल दिए तो ये होता है एंड मेथड के लिए। अब दो कंडीशन है, ऐसी आप यहाँ पे थ्री फोर फाइव कंडीशन को ब्रैकेट्स में डालते चले जाइएगा। लेकिन एक चीज और आपको करना होगा, वो करना होगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और मेरा मोबाइल नंबर अपने फोन में कीजिए स्टोर। कभी भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कॉल कीजिए, मैं आपको जरूर सॉल्यूशन दूंगा। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।